हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? पोइट्री जो है हम लोगों की वो लगभग ख़त्म होने जा रही है। लगभग क्या आप समझ लीजिए कि सिर्फ दो पोएम बची हुई है। एक है यूलिसिस, जिसको मैं इसके बाद बना दूंगी तुरंत, और उसके बाद आपकी है द वेस्टलैंड। तो द वेस्टलैंड को अभी हम थोड़ा होल्ड पे रखेंगे क्योंकि वो बहुत बड़ी पोएम है, 434 लाइन की है। उसकी वीडियोस, अ, मैं जब प्रिपेयर कर लूँगी तो डाल दूँगी, क्योंकि छोटे-छोटे सेगमेंट्स में बनाऊँगी और उसके बाद फिर उनको ऐड करके एक में डाल दूँगी, तो उसके लिए थोड़ा टाइम लगेगा, तो उसको हम थोड़ा भी होल्ड पे रखेंगे। बाकी जितना भी, अ, मतलब पोइट्री वाला सेशन है वो हमने कंप्लीट कर लिया है, उसमें कुछ भी अब नहीं बचा है। अब इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे जो बायोग्राफी है, अ, क्योंकि राइटर्स की बायोग्राफी से भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, तो इसलिए इस वाले पार्ट को भी हम नहीं छोड़ सकते हैं। तो बायोग्राफी वाला, अ, जो वीडियोज़ है वो आपका यूलिसिस के बाद आना स्टार्ट हो जाएगा, जिसमें हमने हालांकि विलियम शेक्सपियर की बायोग्राफी थोड़ी सी देखी है, अ, वो लेकिन हमने, अ, टीजीटी के पर्सपेक्टिव से देखी थी, उसको बनाया था। मैं फिर से एक बार बनाऊंगी, अ, विलियम शेक्सपियर की बायोग्राफी, वो मैं आपको, अ, इसके पर्सपेक्टिव से बनाऊंगी एलटी के। चूँकि, अ, ये सारी जो वीडियोज़ हैं मैं चाहती हूँ एक ही जगह पर रहे, एलटी की प्लेलिस्ट में ही रहे, इसलिए मैं बनाऊंगी। तो एलटी की प्लेलिस्ट मैंने चैनल पे बना दी है, तो आप वहाँ जा कर के सारे वीडियोज़ देख सकते हो। और, अ, एग्ज़ाम से पहले मैंने आपको प्रॉमिस किया है, मैं यहाँ पर आपका पूरा कोर्स कंप्लीट करवा दूंगी लिटरेचर का। एंड जो, अ, ग्रामर वाला पार्ट है उसका कोर्स तो लगभग उसका भी ख़त्म होने जा रहा है, और ग्रामर बहुत डीपली आपको पढ़ाया गया है, मतलब बिल्कुल ऐसा नहीं है कि बेसिक पढ़ा दिया गया और एग्जाम में क्वेश्चन फंसे ना। ग्रामर बहुत डीपली बिल्कुल एसएससी और, अ, उसके लेवल का पढ़ाया गया है, तो आप चाहो तो वहाँ जाकर एक बार, अ, ग्रामर वाली, अ, प्लेलिस्ट भी चेक कर सकते हो। तो मेरा मेन कहने का मतलब ये था कि, अ, पोएट्री जो है वो जल्दी से कंप्लीट कराने को मैंने बोला था, तो वो मैंने कंप्लीट करा दिया। अब इसके बाद हम, अ, बायोग्राफी वाला पार्ट करेंगे। मेन पर्पस मेरा इसको बताने का ये है कि मैं आपसे ये क्वेश्चन करना चाहती हूँ कि पोएट्री, अ, कंप्लीट हो गई है, बायोग्राफी मैं करा दूंगी जल्दी से। इसके बाद आप मुझे बताओ कि आप क्या चाहते हो कि मैं ड्रामा स्टार्ट करूँ या फिर प्रोज स्टार्ट करूँ। ठीक है, मैं बस आप लोगों से ये सजेशन चाहती हूँ, इसीलिए मैं ये बातें बता रही हूँ। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि पहले चैनल पे ड्रामा स्टार्ट करूँ या फिर च-, अ, प्रोज़ बताऊँ। और, अ, एक चीज़ और कहना चाहूँगी, स्पेशली उन सारे लोगों को thanks बोलना चाहूँगी, अ, जो लोग बहुत प्यारे प्यारे से कमेंट करते हैं। मुझे रियली बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि आ, आ, अगर आप लोग मुझे शुरू से फॉलो कर रहे हो तो आप जानते होंगे कि मेरे पास टाइम बहुत कम है, क्योंकि मेरी बेबी अभी बहुत छोटी है, तो मुझे, अ, टाइम निकालना मतलब थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है। लेकिन फिर भी मैं आप लोगों के लिए टाइम निकालती हूँ। ऐसा नहीं है, अ, कि सिर्फ मतलब कोई वो हो, लेकिन मुझे भी अच्छा लगता है वीडियोज़ बनाना, मुझे कनेक्ट होना अच्छा लगता है। मुझे भी लगता है कि हाँ मतलब, अ, मैं जैसे आप लोग हैं तो आपको पर्सनली जानूँ, पर्सनली इन द सेंस जैसे हम लोग, हम लोगों की फैमिली बड़ी हो जाए, हमारे जो लिटरेचर के सब्सक्राइबर्स हैं वो जब ज़्यादा हो जाए तो फिर हम लोग लाइव क्लासेस भी लें, इंटरेक्ट करें एक दूसरे से। ये सारी चीज़ें मैं चाहती हूँ, इसलिए मुझे अच्छा लगता है तो मैं बनाती हूँ। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज हम देखने वाले हैं Matthew Arnold की बहुत ही बेहतरीन पोएम Memorial Verses. ये लिखी गई है 1850 में विलियम सॉरी विलियम वर्ड्सवर्थ की डेथ के बाद। ऐसा माना जाता है कि उनकी डेथ के बाद जो उनके सन इन लॉ हैं एडवर्ड क्विलिनन, उन्होंने रिक्वेस्ट किया था एर्नोल्ड से कि आप एक ऐसी, आप एक एलिजी लिखिए। एलिजी मतलब आपको पता ही है किसी की मृत्यु पर, किसी की डेथ पर दुख दुख प्रकट करना। तो ये मैंने पूरा आपको पढ़ाया है, आप जाके प्लेलिस्ट में चेक कर लेना, फॉर्म्स और लिटरेचर वाले में आ, मिल जाएगा एलटी में ही। तो आ, उन्होंने ही क्या क्या मतलब रिक्वेस्ट किया था कि आप एक ऐस, आप एक एलिजी लिखिए जिसमें जो डेथ पोएट्स हैं, मतलब जो बहुत महान डेथ पोएट्स रहे हैं उन उनके डेथ पर लैमेंट कीजिए, एलिजी लिखिए। तो ऐसा माना जाता है कि उनकी बातों को ही मानकर उन्होंने एक ट्रिब्यूट दिया था इन लोगों को। तो इसमें बेसिकली तीन ऑथर की बात हुई है, मैं आपको बता दूं कौन कौन से। एक गोथे हैं, दूसरा बायरन है और तीसरे आपके वर्ड्सवर्थ हैं। तीन आ, आ, तीन राइटर के डेथ पर उन्होंने क्या किया है, मॉर्न किया है या लैमेंट किया है। अब चलिए इसको स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए स्टार्ट होती है poem Goethe in Weimar sleep. Weimar क्या है, ये एक जगह का नाम है, ठीक। और जो आपके गोथे हैं वो जर्मनी के पोएट थे, ठीक। और जर्मनी के पोएट मतलब उनकी एक तो पहले मैं डेथ बता दूं वो कब हुई थी, 1832 में हुई थी, जान लीजिए। इसके बाद पोएट्री स्टार्ट करूँगी तो समझ में आएगा आपको आराम से। बायरन जो है वो 1824 में उनकी डेथ हुई थी। तो ये वही वो कह रहे हैं आपके ऑथर Matthew Arnold जी कि जो गोथे हैं वो वीमर में सोते हैं। वीमर में सोते हैं का मतलब क्या, उनकी जो डेथ है वो 1832 में हो गई है और उनको जो है वो बरीड किया गया है नेटिव चर्च यार्ड एट वीमर में। मतलब वीमर में जो चर्च यार्ड है वहाँ पर इनको क्या है बरीड किया गया है। तो वही वो कह रहे हैं कि जो गोथे हैं वो वीमर में सोते हैं। And Greece long since saw Byron's struggle cease. तो उनसे भी पहले एक मृत्यु हो गई थी किसकी, बायरन की, क्योंकि मैंने आपको बता ही दिया टाइम पीरियड की कब उनकी डेथ हुई थी। तो वही वो कह रहे हैं कि लॉन्ग बिफोर हिम, यानी गोथे से भी बहुत समय पहले जो बायरन है उनकी डेथ हो गई 1824 में। कैसे, बैटल फील्ड में, fighting for the liberation of Greece from the dominance domination of Turkey. मतलब जो ग्रीस के लिबरेशन के लिए इन्होंने फ़ाइट की थी तो उसी में इनकी डेथ हो गई थी। वही कह रहे हैं कि बायरन का जो स्ट्रगल था, जो उनका संघर्ष था, वो क्या हो गया, वो ख़त्म हो गया, मीन्स उनकी क्या हो गई, डेथ हो गई। But one such death remained to come, लेकिन अभी भी एक डेथ, एक मृत्यु आनी बाकी थी। The last poetic voice is dumb. जो लास्ट पोएटिक वॉइस थी, जो लास्ट पोएटिक वॉइस क्या हो गई थी, डम हो गई थी, मीन्स गूँगी हो गई थी। और वो क्या थी, we stand we stand today by Wordsworth tomb, means वो इन दोनों डेथ के बाद, गोथे और बायरन की डेथ के बाद कौन सी डेथ आनी बाकी थी, वर्ड्सवर्थ की। और अब वर्ड्सवर्थ की डेथ भी हो गई, मानो पूरी जो पोएट्री है वो कैसी हो गई है, गूँगी हो गई है। और हम खड़े हैं, कहाँ खड़े हैं, वर्ड्सवर्थ की टॉम पर, मीन्स अब वर्ड्सवर्थ की भी डेथ हो गई। आगे देखिए, when Byron's eyes were shut in death we bowed our head and held our breath. जब बायरन की आंखें बंद होती हैं, शट इन डेथ मीन्स मृत्यु, मृत्यु ने जब बायरन की आंखों को बंद कर दिया तो we bowed our head, हमने अपने हेड को, अपने सर को क्या किया, झुका लिया। उनके सम्मान में, उनके रिस्पेक्ट में, उनकी मेमोरी में हमने क्या किया, अपने सर को जो है वो झुका लिया। And held held our breath, और अपनी सांसों को क्या किया, रोक लिया। तो ये सब हमने क्यों किया, ये सब हमने आ, उनके रेस्पेक्ट के लिए, उनको याद करने के लिए किया, ठीक है। तो वही वो कह रहे हैं कि जब बायरन की आंखें बंद हो गई मृत्यु में, मीन्स मृत्यु के कारण जब उनकी आंखें बंद हो गई, वो मर गए, तो हमने अपना सर झुका लिया और हमने अपनी सांसें रोक ली। आगे देखिए, मतलब इतना ज़्यादा दुख हुआ उनकी डेथ का कि क्या हुआ, हमने अपनी सांसें ही रोक ली। मतलब कहने का ये है कि ऐसा लगा जैसे एक झटका लगता हो और एक मिनट के लिए आदमी बिल्कुल सदमे में सोचने लगता है, बिल्कुल वैसा ही हुआ। तो हमने अपनी आंखें, मतलब अपनी जो सांस है उसको रोक लिया। उसके बाद है he taught us little, Byron taught, Byron जो है उन्होंने हमें थोड़ा ही सिखाया क्योंकि इनका जीवन काल बहुत ज़्यादा नहीं था, तो इन्होंने जो सिखाया थोड़ा सिखाया, लेकिन वो बहुत प्रभावकारी था। जो भी इन्होंने सिखाया वो कैसे था आगे वो बताएंगे। But our soul had felt him like the thunder's roll, with shivering heart the strife we see of passion with eternal law. तो आगे वो कह रहे हैं कि जो भी आ, कुछ उन्होंने सिखाया वो बहुत थोड़ा था, लेकिन वो इस तरह से था, वो इतना आ, मतलब बेहतरीन था कि ऐसा लगा कि हमारी आत्मा ने उनकी पोइट्री को फील किया। और कैसे फील किया, बिल्कुल थंडर रोल की तरह, मतलब एक गड़गड़ाहट की तरह। मीन्स उनकी जो पोएट्री थी वो हमारे दिल तक जाती थी और बिल्कुल हमारे दिल को, हमारे, हमारा जो हर्ट है, शिवरिंग हर्ट, हमारा जो हर्ट है उसको क्या करती थी, बिल्कुल झकझोर कर रख देती थी। मीन्स इतना ज़्यादा प्रभाव डालती थी। फिर देखिए, क्योंकि इनके स्ट्रगल को जो आ, लोग थे उन्होंने देखा था कि किस तरह से इन्होंने लाइफ में स्ट्रगल किया है और इनकी पोइट्री क्या चीज़ें सिखाती हैं, उन सारी जिस्ट को, उन सारी चीज़ों को पढ़कर लोग इतना इंस्पायर होते थे कि बिल्कुल फील करते थे किसको, ऐसा लगता था उन्हें जब वो पढ़ते थे कि कोई थंडर रोल, बिल्कुल एक गड़गड़ाहट सी हो और बिल्कुल उनका जो कांपता हुआ सा मन है वो बिल्कुल अनंत व्यवस्था के साथ, मतलब ऐसा लगता था जैसे बिल्कुल कांपता हुआ मन जो है वो मतलब एकदम से वो आप कह सकते हो कि उन चीज़ों को वो क्या करते थे, फील करते थे, एडमायर करते थे हम उनकी पोइट्री को। उसके बाद है एंड येट विथ विथ रिव <coughs> यहीं से तो थे ना, हाँ हाँ ठीक है। And yet we reverential awe we watch the font of fiery life which served for the titanic strife. और फिर मतलब श्रद्धापूर्वक विस्मय के साथ हमने जो ज्वलंत ज्वाले को देखा है, ठीक, हमने जो, जो उनके जो ज्वलंत ज्वाले को देखा है जिससे उस टाइटैनिक स्ट्राइफ फव्वारे के लिए काम किया था। मतलब उन्होंने अपनी लाइफ में जो भी चीज़ें झेली हैं, जो भी चीज़ें उन्होंने एक तरह से स्ट्रगल किया है, वो सब उनकी पोइट्री में रिफ्लेक्ट होती है और उन सारी चीज़ों को पढ़कर हम इतना इंस्पायर होते हैं और इतना फील करते हैं कि ऐसा लगता है जैसे बिल्कुल थंडर रोल की तरह, एक गड़गड़ाहट की तरह। We watch the font of fiery life which serve for the titanic strife. यहाँ पर वो ये कह रहे हैं कि उन्होंने जो टाइटैनिक फोर्स और टेम्पर को उन्होंने दिखाया, किसमें दिखाया, जो उनका एपिक था उस एपिक में उन्होंने fight for liberation of Greece from the domination of the Turks, मतलब जो टर्क्स लोग थे उनका जो डोमिनेशन था उससे फ्री होने के लिए उसके उस उससे जो फाइट थी उनकी किस तरह से करेजियस थी उसको उन्होंने अपने एपिक में, अपने वर्क में दिखाया था, ठीक है, जो कि एक तरह से शो करता है उनकी टाइटैनिक स्ट्राइफ को, मीन्स टाइटैनिक फोर्स को, उनके टेम्पर को कि कितना ज़्यादा मतलब हाई उनका टेम्पर था, कितनी आ, बारीकी से उन्होंने उन चीज़ों को नोटिस किया था और उन चीज़ों को किस तरीके से अपने एपिक में उतारा था, ठीक है। और उनके एपिक में क्या चीज़ था, मैंने पहले ही आपको बता दिया कि fight for the liberation of Greece from the domination of the Turks था, ठीक।
क्लियर होगा आई थिंक आप लोगों को। आगे बढ़ते हैं। मतलब ये है कि जो आपके ऑथर हैं वो एक तरह से प्रशंसा कर रहे हैं, मतलब उनको याद कर रहे हैं, उनके बारे में ट्रिब्यूट दे रहे हैं, तो ऑब्वियसली उनकी अच्छी बातों के बारे में बता रहे हैं। तो उन्होंने बायरन ने क्या-क्या अपने जीवन में किया, उनसे हम कितना प्रभावित होते हैं। उन्होंने हालांकि हमें बहुत थोड़ा सिखाया, बहुत छोटा दिया उन्होंने, बहुत कम दिया, लेकिन वो चीज़ें कितनी ज़्यादा प्रभावी थी ये बताने का प्रयास किया गया है इससे पहले वाले स्टेंजा में। ठीक, अब इसको देखते हैं। When Goethe's death was told, जब हमको बताया गया कि गोथे की भी डेथ हो गई है, गोथे की मृत्यु हो गई है, we said sank then in Europe's sagest head. जो जब हमने आ, उनके डेथ के बारे में सुना, किसकी, गोथे की, जब गोथे की डेथ के बारे में हमने सुना तो हमने कहा शैंक मीन्स डूब गया है। क्या डूब गया है? आ, जो ग्रेटेस्ट सेंट एंड फिलोसोफर था। यहाँ देखिए लिखा है ना, आ, ये इनको greatest philosopher, greatest saint, greatest physician of iron age कहा गया है। उस आयरन एज जो एज थी उस आयरन एज का फिजिशियन कहा है इनको, किसने, Matthew Arnold ने। तो वही वो कह रहे हैं कि जब उनकी डेथ के बारे में उन्हें पता, हाँ, हमें पता चला तो ऐसा लगा जैसे कि पूरा यूरोप, पूरे यूरोप के पीपल ने, पूरे यूरोप के लोगों ने ये डिक्लेयर कर दिया कि यूरोप का सबसे बुद्धिमान व्यक्ति मीन्स सैगेस्ट हेड क्या हो गया है, डूब गया है, मीन्स उसकी मृत्यु हो गई है। और physician of iron age Goethe had done his pilgrimage, मतलब उन्होंने अपना पूरा जो जीवन है किस तरीके से कितने बेहतरीन तरीके से जिया था और क्या फिलॉसफी दी थी, तो उसको उन सारी चीज़ों को आ, मतलब एक तरह से लोग मेमोराइज करते हैं और कहते हैं कि पूरा यूरोप का जो है वो बहुत ही बुद्धिमान, बहुत ही संत आत्मा, बहुत ही फिलोसफर व्यक्ति जो था वो इस कॉन्टिनेंट से कैसा हो गया है, डिपार्टेड हो गया है, मीन्स अलग हो गया है, कहीं दूर चला गया है। He took the suffering of human race, he read each bound, each weakness clear and struck his finger on the place and said, thou ailest here and here. फिर वो कह रहे हैं कि ऐसा सब जब उनके डेथ के बारे में पता चला तो हमने ये जाना कि उनकी जो जर्नी थी, उनकी जो ये लाइफ की जर्नी थी वो कंप्लीट हो गई। वो बिल्कुल फिलोसोफर की तरह, फिजिशियन की तरह, एक बुद्धिमान व्यक्ति की तरह अपना जीवन जिए और इस मैटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में वो क्या थे, वो एक फिजिशियन थे। और आ, उन्होंने जो ह्यूमन सफरिंग है, ह्यूमन रेस की जितनी भी पीड़ा है उसको समझा, उसको जाना, मतलब उसको एनालाइज किया और फिर उन्होंने he read each bound each weaknesses clear, मतलब मनुष्य की जो भी कमजोरियां हैं, जहां पर उसे तकलीफ़ है, किस कारण से उसे परेशानी है, इन सारी चीज़ों का उन्होंने गहन अध्ययन किया और उसके बाद उन्होंने अपनी फिंगर उस जगह पर रखी जहां पर व्यक्ति को परेशानी थी, व्यक्ति को दर्द था और उसके बाद उन्होंने कहा here, here means यहाँ वो प्रॉब्लम है, यहाँ वो प्रॉब्लम है। कहने का मतलब है, आपको मैं आ, समझा दूँ, आ, सरल लैंग्वेज में कि जैसे जब आप पहले के आप देखिए पहले के समय में जो डॉक्टर वगैरह वैद्य वगैरह हुए हुआ करते थे तो उनके पास एज सच कोई ऐसे इंस्ट्रूमेंट वगैरह नहीं होते थे चेक करने के लिए। तो वो क्या करते थे, जस्ट ऐसे नाड़ी को पकड़ते थे या फिर वो देखते थे और अनुभव के बाद फिर वो बता देते थे टच करके कि परेशानी यहाँ है। तो बिल्कुल वैसे ही ये जो गौदे थे ये भी ह्यूमन रेस की सफरिंग के बारे में, उनकी वीकनेसेस के बारे में इतना उन्होंने अध्ययन किया था, इतना उस पर उन्होंने काम किया था कि बिल्कुल किसी को भी देखते ही वो बिल्कुल बता देते थे कि परेशानी यहाँ पर है, ठीक, प्रॉब्लम यहाँ पर है। बिल्कुल टच करके वो एग्जैक्टली उसी जगह पे अपनी फिंगर को पॉइंट करते थे जहाँ पर प्रॉब्लम होती थी। ठीक है, तो क्लियर होंगी चीज़ें आप लोगों को। तो आगे देखिए, He looked on Europe's dying hour of fitful dreams and feverish power, his eyes plucked down the weltering strife, the turmoil of expiring life. He said, the end is everywhere. अब देखिए उन्होंने पहले तो ये बताया गया स्टार्टिंग में, आप देखो कहा गया कि उनकी डेथ हो गई। जब ये पता चला वहाँ के लोगों को तो लोगों ने कहा कि यूरोप का सबसे बुद्धिमान जो हेड था, बुद्धिमान जो व्यक्ति था, उसकी डेथ हो गई, वो डूब गया और मीन्स उसकी मृत्यु हो गई। और इस आयरन एज का वो फिलो मतलब फिजिशियन था, उसने अपना जीवन एक पिलग्रिमेज की तरह, मतलब अपना जीवन बहुत ही बेहतर तरीके से बिताया। उसने ह्यूमन सफरिंग्स को समझी, पूरा एनालाइज किया, जिसकी वजह से वो क्या करता है, बिल्कुल बता देता है कि प्रॉब्लम यहाँ पर है। फिर उन्होंने देखा Europe's dying hour, Europe's dying hour का मतलब है जो नेपोलियन, बैटल ऑफ नेपोलियन था, उसको उन्होंने देखा और किस तरह से बैटल फील्ड में जो सोल्जर्स हैं उनकी डेथ होती है, किस तरह से लड़ते समय उनकी मृत्यु होती है, इन सारी चीज़ों को उन्होंने देखा था। मीन्स यूरोप के एक तरह से आप कह लो जो पीड़ादायक समय था यूरोप का, मीन्स जो कठिन समय जिसे आप बोलते हो, जो कठिन फेज था, उसको भी इन्होंने देखा था। तो वही वो कह रहे हैं कि he looked on the Europe's dying hour और fitful dream and feverish power, मतलब वो जो पावर का फीवर होता है ना, जैसे नेपोलियन है उसे अपनी पावर का फीवर ही तो था, घमंड था, तो उसमें देखिए उन्होंने, उसने कितनी सारी जाना ली। तो वही वो कह रहे हैं कि उन्होंने अपनी लाइफ में ये सारी चीज़ें देखी हैं कि किस तरह नेपोलियन का, का युद्ध, जो युद्ध होता है, ब्लडी युद्ध जो होता है, ब्लडी बैटल जिसे बोलते हैं, वो होता है, उन, उसको उन्होंने देखा पूरा, उन्होंने बैटल जो भी बैटल थी उसको देखा, इन सारी चीज़ों को मीन्स ह्यूमन सफरिंग को उन्होंने देखा कि ह्यूमन सोसाइटी जो है वो किस तरीके से फॉलशुड जो है वो फील कर रही है, मतलब उससे गुजर रही है। तो इन सारी चीज़ों को देखा और फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि द एंड इज़ एवरीवेयर, जो एंड है वो हर जगह पे है, मीन्स हर जगह पे मृत्यु आनी ही है, मतलब उसका जो एंड पॉइंट है वो होना ही है। ठीक वही वो कह रहे हैं कि उन्होंने बता दिया कि everything in the world has its end, इस संसार में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो शाश्वत हो, उसका अंत होना ही होना है। Art still has truth, take refuge there, and he was happy if to know cause to think and far below his feet to see and lurid flow of terror and in insane distress and head, uh, headlong fate be happiness. तो आगे कह रहे हैं वो व्यक्ति को अगर कहीं शरण लेनी है, किसी जगह जाना है जहाँ पर जैसे उन्होंने कहा कि जो एंड है वो हर जगह है, मतलब संसार में कोई ऐसी जगह, कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसकी मृत्यु ना हो, जिसका एंड ना हो, लेकिन एक जगह ऐसी है, आर्ट स्टिल है ट्रूथ। अगर आपको शरण लेनी है तो आप कहाँ शरण लो? आर्ट में शरण लो। शेल्टर कहाँ पर आपकी होनी चाहिए? आर्ट में होनी चाहिए, क्योंकि जो आर्ट है वो स्टिल ट्रूथ है, वो सच है, वहाँ पर उसकी मृत्यु नहीं होती। मतलब सिर्फ एक ऐसी जगह है जो कि कला है, आर्ट, उसी में क्या है, सच्चाई है, इसलिए हमको वहीं पर शरण लेनी चाहिए, वहीं खुशी है। अगर किसी चीज़ के पीछे के कारण जानने के लिए, मतलब अपने पैरों, अगर आपको किसी चीज़ के पीछे के कारण जानने हैं तो देखिए, his feet to see the lucid flow, और आ, मतलब जिसे आप बोलते हो कि अपने पैरों के, अगर आपको किसी भी चीज़, कोई भी चीज़ क्यों घटित हो रही है, उस चीज़ का आपको कॉज जानना है, कॉज ऑफ थिंक, उस चीज़ का कारण जानना है, तो फॉर बिलो आप क्या करो, अपने फीट के नीचे जो भयावह प्रवाह है, लिक्विड का जो भयावह प्रवाह है उसे देखो, ठीक है, उसे महसूस करो। तो मतलब इन सारी चीज़ों को आप के, उनका कहने का मतलब ये है कि अगर कोई चीज़ बुरी हो रही है, कोई चीज़ घटित हो रही है, तो आप उसके कॉज को, cause of all think and all action, उसको जानने की और ढूंढने की कोशिश करो, तो आपको पता चलेगा प्रॉब्लम कहाँ पर है, कहाँ से ये प्रॉब्लम हो रही है। तो ओवरऑल इस पैसेज में इस आ, ये जो पैराग्राफ है इसमें आपके ऑथर Matthew Arnold जी ये कहना चाहते हैं कि आ, जो यहाँ से देखते हैं कि गोथे जो है उनकी डेथ हो गई है और सभी ऐसा कहते हैं कि पूरा यूरोप जो है वो डूब गया है, मीन सबसे बुद्धिमान व्यक्ति तो जो था वो मर गया है, और वो इतने ज़्यादा एक्सपीरियंस थे कि उन्हें पता था कि आ, मतलब कहाँ पर परेशानी है, कहाँ पर दर्द है, क्योंकि उन्होंने ह्यूमन रेस को, ह्यूमन पीड़ा को उन्होंने इतना बेहतरीन तरीके से समझा था, देखा था। उनका जो टाइम पीरियड था उन्होंने अपने जीवन काल में ब्लडी बैटल ऑफ नेपोलियन को देखा था और सोल्जर्स किस तरह से बैटल फील्ड में आ, मतलब मरते हैं और किस तरह से दुर्गति होती है, इन सारी चीज़ों को देखा था। इसलिए उनका जो एक तरह से बोलते हैं वो नेचर फिलोसफिकल हो गया था और उन्होंने बताया था कि किस तरह से ह्यूमन सोसाइटी जो है वो फॉल्सहुड से, ट्रैचरी से, इन सारी चीज़ों से एक तरह से लड़ रही है, उसे बाहर निकल, मतलब लड़ इन द सेंस उन सारी चीज़ों के बीच में जूझ रही है। और अगर इन सारी चीज़ों के बीच में सच्चाई कहीं है, क्योंकि हर जगह क्या है, हर चीज़ का अंत आना है, लेकिन अगर केवल एक ही चीज़ ऐसी है जहाँ जिसका अंत नहीं है, जो कि सत्य है, वो है आर्ट। और हम टेक रिफ्यूज़ हियर, मतलब आपको शरण लेनी है तो कहाँ पर, आर्ट के अंदर, मतलब आर्ट के शरण में आपको आना है। और एंड ही वॉज हैप्पी, और उसके बाद आप क्या होगे, खुश हो जाओगे। इफ़ टू नो, अगर आप जानना चाहते हो, कॉज ऑफ थिंग, किसी भी चीज़ का कारण, and for below his feet to see the lucid flow of terror, तो आपको अपने पैरों के नीचे जो आतंक का लिक्विड ल्यूरिड फ्लो है, मीन्स आपको अपने पैरों के नीचे देखना चाहिए कि क्या जो उसका कारण है, क्या मतलब किसी भी चीज़ की वजह कहाँ होती है, उसकी जड़ में होती है। तो वही वो कह रहे हैं कि अगर आपको किसी चीज़ का कारण समझना है तो आपको उसकी जड़ में देखना पड़ेगा, तब आपको समझ में आएगा कि आ, क्या प्रॉब्लम है, क्या भाग्य है और क्या हैप्पीनेस है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एंड वर्ड्सवर्थ, मतलब बायरन के बारे में, गोथे के बारे में बात हो गई। Matthew Arnold ने जो भी उनके मन में था वो सारी बातें कह दी, ट्रिब्यूट दे दिया। अब वो बात कर रहे हैं विलियम वर्ड्सवर्थ की। वो कह रहे हैं कि and Wordsworth, oh pale ghost rejoice, for never has such soothing voice been to your shoddy uh, uh, word conveyed since erst <coughs> at morn some wandering shade heard the clear sound of orphan come through head and the mournful gloom. आगे वो कह रहे हैं कि वर्ड्सवर्थ जो हैं, एंड वर्ड्सवर्थ, एंड वर्ड्सवर्थ का मतलब है अब वर्ड्सवर्थ भी हमारे पास से चले गए, मीन्स अब जो उनकी आवाज़ है, उनकी जो पोएट्री की मधुर एक्सपीरियंस थी, अब वो भी हमारे पास नहीं रही। एह पैल घोस्ट, अरे पीले भूतों, पीले घोस्ट, रिजॉइस, कहने का मतलब ये है कि तुम जो पीले भूतों, भूत मतलब वो पीले भूतों को संबोधित करते हुए कह रहे हैं कि तुम क्या करो, रिजॉइस करो, खुशी मनाओ, क्योंकि तुमने अभी तक इतनी सूदिंग वॉइस कभी नहीं सुनी होगी। अपनी तुम्हारी जो शैडोई वर्ड है, तुम्हारा जो शैडोई वर्ड, क्योंकि भूत भूत कैसे होते हैं ऐसा माना जाता है कि किसी ने देखा तो है नहीं, ऐसा माना जाता है कि भूत जो होते हैं वो क्या होते हैं, एक छाया होते हैं, परछाई होते हैं, शैडो होते हैं। तो वही वो कह रहे हैं कि तुम्हारा जो शैडोई वर्ड है, उस शैडोई वर्ड में तुमने इतनी सूदिंग वॉइस, इतना आराम, इतना सुकून पहुंचाने वाली सूदिंग वॉइस तुमने अभी कभी आज तक कभी नहीं सुनी हुई होगी। इसलिए हे पुले पीले भूतों, तुम भी क्या करो, रिजॉइस, खुशी मनाओ। और आ, जो आ, आगे वो कह रहे हैं कि तुमने सुना होगा, ज़रूर तुमने सुना होगा, इधर उधर घूमते हुए hear the clear sound of Orpheus, तुमने ऑर्फस का क्लियर साउंड सुना होगा जो कि हेट से आता है। एंड द मॉर्नफुल ग्लूम, मतलब तुमने उन सारी आवाज़ों को, उन सारी चीज़ों को, उन सारे म्यूज़िक्स को तुमने सुना होगा ऑर्फस के, लेकिन फिर भी जो वर्ड्सवर्थ की वॉइस है वो इन सब से हटकर है और इन सबसे ज़्यादा सूदिंग वॉइस है। और तुम खुशी मनाओ कि आज वो सूदिंग वॉइस तुम्हें सुनने के लिए मिल रही है जो कि तुमने कभी नहीं सुनी। Wordsworth has gone from us and ye ah may ye feel his voice as we. Wordsworth जो है <coughs> हैज़ गॉन फ्रॉम अस, हमसे क्या हो गए हैं, दूर चले गए हैं। वर्ड्सवर्थ क्या हो गए हैं, हमसे दूर चले गए हैं। और वो आ, मतलब उन भूतों से कह रहे हैं कि क्या तुम उनकी आवाज़ को महसूस कर सकते हो। मीन्स वर्ड्सवर्थ जो है वो उन हमसे दूर चले गए हैं, हम उनकी आवाज़ को नहीं सुन सकते, लेकिन क्या तुम उनकी आवाज़ को महसूस कर सकते हो जिस तरह से कभी हमने उनकी आवाज़ को महसूस किया था। May ye feel his voice as we, क्या तुम उनकी वॉइस को वैसे ही फील कर सकते हो जैसे कभी हमने फील किया था। He too upon a wintry clime had fallen, वो जो वर्ड्सवर्थ हैं वो सर्दी की क्लाइमेट में गिर गए, मीन्स सर्दी में उनकी क्या हो गई, मृत्यु हो गई। On this iron time of doubt, dispute, distraction, fear, और ये जो और इस आयरन एज में जहाँ की शंका, विवाद, व्याकुलता, भय, इन सारी चीज़ों से ये जो एज है वो भरा हुआ है, उस एज में वर्ड्सवर्थ क्या है, अब नहीं रहे, मीन्स चले गए हैं। He found us when the age has bound our soul in its benumbing round. एक सेकेंड थोड़ा ऊपर कर लूँ। He spoke and loosed our heart in tear. He led us as we lay at birth on the cool flowery lap of earth. Smile broke from us and we had ease. आगे देखिए वो कहते हैं कि अभी तो आपने देखा कि वर्ड्सवर्थ क्या, वो स्टार्टिंग से बताया, वो कहते हैं कि जो पीले भूत हैं, अरे पीले भूतों तुम आनंद मनाओ क्योंकि तुमने इतनी सूदिंग वॉइस आज तक नहीं सुनी होगी। तुम्हारा ये जो छायादार संसार है वहाँ पर तुमने इतनी अच्छी इतनी सूदिंग वॉइस कभी तुमने नहीं सुनी होगी। हालांकि तुमने क्लियरली ऑर्फस का सॉन्ग सुना होगा हेट से जो आता है, लेकिन फिर भी वो सूदिंग वॉइस तुमने आज तक कभी नहीं सुनी होगी, क्योंकि इनकी जो वॉइस है वो वाकई बहुत सूदिंग, बहुत ज़्यादा मोटिवेट करने वाली, बहुत आराम देने वाली है। तो क्या जिस तरह से हमने कभी उनकी वॉइस को फील किया है, क्या तुमने भी उनकी वॉइस को ऐसे ही फील करते हो? और विंट्री क्लाइमेट में हैड फॉलन, वो चले गए, वो गिर गए, मीन्स उनकी मृत्यु हो गई। और ये जो आयरन टाइम है, ये जो आयरन एज है जिसमें कि सिर्फ और सिर्फ शंका, डिस्प्यूट, डिस्ट्रैक्शन, भय, इन सारी चीज़ों से भरा हुआ जो समय है उसमें वर्ड्सवर्थ क्या है अब नहीं रहे, चली गए, उनकी पोइट्री अब नहीं रही। वो हम आ, मतलब तब आ, हम उन्हें पाते हैं जब हमारी आत्मा झुंझलाहट की बेड़ियों में बंध गई है। और जब वो बोलते हैं, जो पोइट्री करते हैं, उससे हमारा हृदय जो है वो कैसा हो जाता है, बिल्कुल आंसुओं से भर जाता है। कहने का मतलब है कि देखिए वो कह रहे हैं यहाँ देखिए कि he bound us when the age had bound our souls in benumbing round. उन्होंने हमें तब फाउंड किया, तब पाया, तब उन्होंने हम मतलब पोइट्री लिखी कि जब हम बाउंड थे, एकदम घिरे हुए थे, किससे, हमारी आत्मा जो है वो बिल्कुल बेड़ियों से, झुंझलाहट से बिल्कुल घिरी हुई थी, तब उन्होंने हमें पाया और अपनी पोइट्री से उन्होंने हमें इतना प्रभावित किया, इतना इंस्पायर किया कि जो उनकी पोइट्री है उससे हमारा जो हृदय है वो क्या होता है, बिल्कुल आंसुओं से भर जाता है और हम ऐसा फील करते हैं जैसे कि हम पृथ्वी के कूल फ्लावरी लैप में, मतलब पृथ्वी के कूल फ्लावरी गोद में जो है हम लेटे हुए हैं और हंसी जो है हमारी, जो हमारी स्माइल है वो हमेशा के लिए हमसे दूर हो गई है। मतलब कहने का मतलब है कि वो इतना ज़्यादा, क्योंकि आपको पता है वर्ड्सवर्थ को नेचर पोएट कहा जाता है और वर्ड्सवर्थ जो है वो नेचर के बारे में इतना बेहतरीन डिस्क्रिप्शन करते थे। अगर आपको देखना है तो आप टिंटर्न एबे जाकर पढ़िए, मैंने पढ़ाया है, बहुत अच्छा उन्होंने एक्सप्लेनेशन दिया है, बहुत अच्छा बताया है उन्होंने टिंटर्न एबे के बारे में। तो मतलब इतना ज़्यादा नेचर के बारे में इतना बताते थे, वो छोटी-छोटी चीज़ों को इस तरह से बताते थे कि बिल्कुल हमारे सेंसेस में वो चीज़ें उतर जाती थी। तो वही वो कह रहे हैं कि जब ये संसार पूरा दुख से, भय से, संकट से और इन सारी चीज़ों से भरा पड़ा था और इन बेड़ियों ने हमें बिल्कुल हमारे हृदय को जकड़ लिया था, तब हमें वो मिले, तब उनकी पोइट्री हमें मिली पढ़ने के लिए और उस पोइट्री ने हमारे हृदय को प्रभावित किया और हृदय के हर कण कण को प्रभावित किया, जिससे क्या हुआ, हमें मतलब टीयर्स आ गए और <coughs> हम ऐसा फील किए कि हम पृथ्वी की कूल फ्लावरी गोद में क्या है, बिल्कुल लेटे हुए हैं और हम बिल्कुल अपने आप को एक बच्चे जैसा जिसके पास कुछ ना हो, मतलब बिल्कुल निश्चल, बिल्कुल अच्छा हो, बिल्कुल वैसा हम फील करने लगे। और हमारी जब उनकी डेथ हुई तो ऐसा लगा जैसे हमारी सारी स्माइल्स क्या हो गई है, ब्रोक हो गई है, हमसे रूठ गई है। आगे देखिए, <coughs> आपको मतलब ये वर्क पढ़ के ये समझ में आएगा कि वो गोथे के बारे में, बायरन के बारे में बहुत कुछ कहते हैं, लेकिन उससे भी ज़्यादा ये वर्ड्सवर्थ को फॉलो करते हैं, वर्ड्सवर्थ के बारे में कहते हैं, फॉलो इन द सेंस उनसे ज़्यादा इंस्पायर है, उनके बारे में कहते हैं। आगे जब आप पढ़ोगे तो आप देखोगे कि वो कहते हैं कि उनकी कमी तो भरी जा सकती है लेकिन इनकी कमी नहीं भरी जा सकती। आगे देखिए, the hills were round us and the breezes were over the sunlit field again. Our forehead felt the wind and rain. Our youth returned, for there was shed on spirits that had long been dead. Spirits dried up and closely furled the freshness of every uh, sorry early word. Ah, since dark days still bring to the light man's prudence and man's fairy Might time may restore us in his courage. <coughs> यहाँ तक देखते हैं पहले, उसके बाद देखेंगे, ठीक है, यहाँ तक देखते हैं। हम्म, आगे वो कह रहे हैं कि ये जो पहाड़ियाँ हैं ये हमको घेरे हुई थी बिल्कुल, मतलब वो इस तरीके से, इस तरह से डिस्क्रिप्शन देते थे, इस तरीके से चीज़ों को बताते थे, ऐसा लगता था कि हम बिल्कुल प्रकृति की गोद में हैं, हमें भी पहाड़ियों ने घेर रखा है, हवाएं चल रही हैं, सूर्य की रोशनी जो है वो मैदानों को बिल्कुल भर दे रही है। ये देखिए ना, <coughs> आगे वो कह रहे हैं कि इस पैराग्राफ में वो ये बताएंगे कि उनकी पोइट्री से हम कैसा फील करते थे। ऐसा लगता था कि हम खुद उस आ, मतलब एटमॉस्फेयर पे, एटमॉस्फेयर में और सारी चीज़ों को फील कर रहे हैं। The hill were round us, उनकी पोइट्री को पढ़कर हमें ऐसा लगता था कि हिल्स ने, इन पहाड़ियों ने हमें घेर रखा है। The breeze went over the sunlight field again, और जो हवा है, जो एक तरह से आप कह सकते हो कि जो सूर्य की रोशनी है वो पूरी मैदानों को किस तरह से भर देती है, और ये जो हवा है वो हमारे फोरहेड पर, और ये जो रेन है, ये सारी चीज़ें हमको हमारे फोरहेड पर फील होती थी। जिस तरह से वो आ, मतलब अपनी पोइट्री में इस नेचर को प्रेजेंट करते थे, ऐसा लगता था कि हम भी उस नेचर को महसूस कर रहे हैं, हमारे ही आसपास पहाड़ियाँ हों, सूर्य है, मैदान है जिस पे सूर्य की किरणें पड़ रही हैं, ये विंड, ये रेन, ये सारी चीज़ें हमको अपने फोरहेड पे, अपने माइंड पे फील होती थी। <coughs> मतलब हमारा माइंड जो है वो बिल्कुल इन सारी चीज़ों को फील करने लगता था। हमें ऐसा लगता था जैसे कि हमारा यूथ, हमारा जो एक जिसे बोलते हैं बचपना, वो लौट आया है, और हमारा मतलब उनकी छाया में आकर हमारी जो आत्माएं हैं वो जल्दी ही मतलब अगर जैसे उनके आगे देखिए, यहाँ से फिर से देखते हैं, आवर यंग यूथ रिटर्न, हमारा जो यूथ है, हमारा जो बचपना है वो क्या हो गया है, बिल्कुल वापस हो गया है। उनकी पोएट्री को पढ़कर हम भी बिल्कुल <coughs> उत्साहित हो जाते थे। And there was and there was shed on spirit that had long been dead, और हमारी जो मरी हुई सी आत्माएं थीं, जो डेड फील करती थीं, जो बिल्कुल ऐसा लगता था जैसे स्पिरिट ड्राइडन अप, हमारी जो आत्माएं हैं वो बिल्कुल सूख चुकी हैं, और ये जो आत्माएं हैं वो इस दुनिया से क्लोजली फ्रेंड मतलब कैसी हो गई हैं, बिल्कुल ओझल हो गई हैं। लेकिन the freshness of the early world, और इस संसार की जो ताजगी है वो बिल्कुल क्या हो गई है, चली गई है। Ah, the since dark days still bring to light, मतलब कहने का मतलब ये है कि वो जिस तरह से हमको ये सारी चीज़ें बताते थे, ये सारी चीज़ें फील कराते थे, और जब वो नहीं रहे तो ऐसा लगता है जैसे क्या हो गया है, हमारी आत्माएं बिल्कुल डेड हो गई हैं, हमारी आत्माएं सूख गई हैं, और आ, मतलब हमारी आत्माएं क्या हो गई हैं, बिल्कुल दुनिया से ओझल हो गई हैं, संसार की ताजगी भी उनके साथ क्या हो गई है, चली गई है, और दुनिया में क्या हो गया है, बिल्कुल डार्क एज, जो जिसे आप कह सकते हो कि <coughs> बिल्कुल डार्क एज आ गया। जो आ, काले दिन हैं वो अभी भी मनुष्य की विवेकशीलता और मनुष्य की उग्रता को क्या करते हैं, प्रकाश में ले आते हैं। ये जो टाइम है, ये जो समय है, हमेशा हमें अपने चक्र में क्या करेगा, पुनः स्थापित करेगा। ठीक, कहने का मतलब है कि ये जो समय है उससे मतलब जिसे बोलते हैं कि भरपाई तो हो जाएगी, चीज़ें बदलेंगी, सारी चीज़ें होंगी, लेकिन वो कहाँ से होगा जो कि हमें वर्ड्सवर्थ ने दिया है। आगे देखिए आपको मिलेगा टाइम में restore us in his course. समय जो है वो हर घाव को क्या करेगा, भर सकता है। ठीक है, लेकिन Goethe sage mind and Byron force, और जो गोथे का जो संत दिमाग है, जो संत माइंड है, और जो बायरन का जो फोर्स है, मीन्स जो बायरन का स्ट्रगल है, उन्होंने जो स्ट्रगल किया और जो किस तरीके से बताया कि प्रॉब्लम कहाँ है माइंड मैनकाइंड में, वो सारी चीज़ें क्या हो सकती हैं, यूरोप के वो पुराने दिन फिर से आ सकते हैं। मतलब उस तरह का पोइट, उस तरह का ऑथर फिर से हो सकता है। लेकिन ये जो <coughs> again find Wordsworth healing power, यहाँ देखिए क्वेश्चन मार्क है, आगे वो कह रहे हैं लेकिन क्या हम वर्ड्सवर्थ की हीलिंग पावर को क्या फिर से इस संसार में पा सकते हैं? Others will teach us how to dare. Other जो दूसरे लोग हैं वो हमको ये सिखा सकते हैं कि हम हिम्मत कहाँ से लाएं। एंड अगेंस्ट फियर, डर के अगेंस्ट में हम हिम्मत कहाँ से लाएं। Our breath to steel others will strengthen us to bear. और कुछ लोग हमें ये सिखा सकते हैं कि हम किस तरह मजबूती से रहें, मजबूती अपने अंदर लाएं, साहस अपने लाएं। But who और who will make us feel the cloud of mortal destiny, other will front it fearlessly, but who like him will put it by. लेकिन हमें आ, कहने का मतलब है हमें लोग ये तो सिखा सकते हैं कि हम डर से अपने अंदर मजबूती कैसे लाएं, निर्भय कैसे बने, हम कैसे साह साहसी बने, ये लोग हमें सिखा सकते हैं। लेकिन हमें ये कौन सिखा सकता है कि हम फील कैसे करें उस मॉर्टल डेस्टिनी को, उस क्लाउड, मतलब मॉर्टल डेस्टिनी के क्लाउड को, मतलब नेचर को, जिस तरह वर्ड्सवर्थ ने हमें नेचर को देखने का एक नज़रिया दिखाया था, चीज़ों को समझाया था, उस उन चीज़ों को हम फिर से कैसे ले आए, वो इन वो चीज़ें वापस कौन ला सकता है। Keep fresh the grass upon his grave, O Rotha with thy living wave, sing him thy best, for few or none hear thy voice right now he is gone. आगे वो कह रहे हैं एंड में आप जो आपके एर्नोल्ड हैं वो अपील कर रहे हैं किससे, रिवर रोथा से। ये जो रोथा है ये एक रिवर है, वो रिवर रोथा से क्या कर रहे हैं, अपील कर रहे हैं कि उनकी जो ग्रेव है, वर्ड्सवर्थ की जो ग्रेव है, उस पर जो घास है वो हमेशा कैसी रहे, बिल्कुल हरी भरी रहे, मतलब उनकी जो ग्रेव है वो बिल्कुल जीवंत लगे, उस पर जो घास है उगाई है वो बिल्कुल मुरझाई सा ना रहे। इसलिए हे रोथा, मैं ये अपील करता हूँ कि उनकी, उनके उसको देखिए, कीप फ्रेश ग्रास, जो ग्रास है, जो घास है, अपॉन हिज ग्रेव, उनकी ग्रेव पर, विलियम वर्ड्सवर्थ की ग्रेव पर जो घास उगाई है उनको तुम कैसा रखो, बिल्कुल लिविंग रखो, बिल्कुल फ्रेश रखो। विद दाई लिविंग वेव, अपनी लिविंग वेव के साथ, क्योंकि तुम्हारी वेव जो है वो लिविंग है, तुम हमेशा बहती रहती हो, इसलिए तुम अपनी वेव से क्या करो, उनके ऊपर जो ग्रास, उनके ग्रेव के ऊपर जो ग्रास है उसको भी कैसी रखो, बिल्कुल लिविंग और फ्रेश रखो। आगे देखिए, वो रिवर रोथा से यही कह रहे हैं कि तुम क्या करो, बिल्कुल अपनी, अपने पानी का बहाव ऐसा रखो कि वहाँ पर हमेशा ग्रीन ग्रास फैली रहे, बिल्कुल हमेशा ग्रीनरी रहे, क्योंकि वो एक नेचर पोएट थे और नेचर, प्रकृति अगर उनके ग्रेव के पास हमेशा हरियाली बनी रहेगी तो उनको कैसा होगा, बिल्कुल अच्छा फील होगा। आगे वो रिक्वेस्ट करते हैं कि सिंग हर बेस्ट, मतलब तुम अपना बेस्ट गाओ, सिंग हिम दाई बेस्ट, तुम अपना बेस्ट गाओ, ठीक। आगे वो कहते हैं Wordsworth grave hear the voices right now he is gone, ताकि वो जो ये ग्रीनरी है, ये जो नेचर है तुम्हारी, क्योंकि वो जब आ, ये आपने देखा होगा रोलिंग साउंड की बात उन्होंने की है, मतलब किस तरह से जो पानी है वो आगे बढ़ता है, उसका जो साउंड है वो उनको बिल्कुल म्यूज़िक की तरह लगता था। तो वही वो कह रहे हैं कि सिंग हिम द बेस्ट, कि तुम उसके लिए क्या करो, बिल्कुल अच्छा गाओ, एक अच्छा गीत गाओ, तुम उनके पास हमेशा ग्रीनरी रखो ताकि वो भी हमेशा नेचर को क्या करें, फील कर सकें अपने जाने के बाद भी। ये पोएम जो है वो कंप्लीट होती है। आपको पोएम पढ़ के इतना समझ में आ गया होगा कि इस पोएम में एर्नोल्ड ने विलियम वर्ड्सवर्थ पे ज़्यादा फोकस किया है और उन्होंने ये कहा है कि समय जो है वो गोथे और बायरन की भरपाई तो कर सकता है, लेकिन वो वर्ड्सवर्थ की भरपाई कैसे करेगा। उन्होंने जिस तरह नेचर को प्रेजेंट किया है, नेचर को दिखाया है, वो भरपाई कोई नहीं कर सकता। वर्ड्सवर्थ की जो कमी है वो इस संसार में अब कभी पूरी नहीं हो सकती, क्योंकि जो उनका वे ऑफ मतलब अपनी पोइट्री से वो जिस तरह से इंस्पायर करते थे, जिस तरह से नेचर को प्रेजेंट करते थे, अब वो सारी चीज़ें कोई नहीं कर सकता। इसीलिए वो रिवर रोथा से रिक्वेस्ट करते हैं कि हे रिवर रोथा, तुम उनकी ग्रेव के पास हमेशा ग्रीनरी बनाए रखो, ग्रासों को हमेशा फ्रेश रखो और तुम इस तरह से गीत गाती रहो कि उन्हें भी कैसा फील हो, ऐसा लगे, चूँकि वो एक नेचर पोइट थे, उन्हें लगे कि हमेशा नेचर उनके पास ही है। तो आ, ये पूरी पोएम कंप्लीट हो गई। मेरे हिसाब से मैंने अच्छे से बता दिया है आप लोगों को। फिर भी अगर आप लोगों को कहीं कोई कंफ्यूजन होगा तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा और मेरे क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दीजिएगा कि आप क्या चाहते हैं, ड्रामा या फिर प्रोज, चैनल पे क्या पहले आप चाहते हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।